नमस्कार, आप सभी का डीजी स्कूल में स्वागत है। आज हम लोग कक्षा7 का संस्कृत एकादश पाठ व्याघ्रपथिककथा, जो हमने पिछले वीडियो में इसकी कहानी को पढ़ा है, इसके हिन्दी अनुवाद को देखा है। आज हम लोग इस पाठ का क्वेश्चन आंसर को हम लोग करेंगे। तो हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। पहला में है, पहला जो क्वेश्चन था वो क्वेश्चन नहीं है बल्कि वो शब्दार्थ दिया हुआ है बुक में, उसी को वो पहला नंबर दिया है। तो दूसरा नंबर से हम लोग स्टार्ट करेंगे। प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत। कहता है कि प्रश्नों के उत्तर एक पद में लिखें। एक पद का मतलब है एक शब्द। क्वेश्चन है, सरोवर तटे कः उपविष्टः आसीत्। सरोवर के तट पर कौन बैठा था? ठीक है, सरोवर के तट पर कौन बैठा था? तो इसका आंसर होगा, कौन बैठा हुआ था सरोवर के तट पर? तालाब के किनारे कौन बैठा था? व्याघ्र, बाघ बैठा हुआ था। व्याघ्रस्य हस्ते किम आसीत्? बाघ के हाथ में क्या था? तो वो सोना का कंगन लिया था, याद होगा आप लोग को। तो सुवर्ण का कंगनम, कंगनम, ठीक है। व्याघ्रस्य हस्ते किम आसीत्? सुवर्ण कंकणम। क्लियर है। पथिक कीदृशः आसीत्? वो जो पथिक था वो कैसा था? तो वो हम लोग को याद होगा कि वो लोभा, लोभ से आकृष्ट, तो लोभाकृष्ट हम लोगों ने लिखा लोभाकृष्ट। पथिक स्नातुम कुत्र अगच्छत? पथिक स्नान करने के लिए कहाँ गया? तो तालाब में जाना था ना उसको, तो सरोवरे, इसका आंसर हो गया सरोवरे। पथिक कुत्र अपतत? वो पथिक कहाँ पे गिरा, कहाँ पे फंसा? ठीक है, तो उसका आंसर था कहाँ फंसा था वो? महाकीचड़ में, तो महापंके। ठीक है, रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। कहता है कि जो रेखांकित पद हैं उसके आधार पर हम लोग को प्रश्न का निर्माण करना है। तो रेखा, रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। तो यहां पर हम लोग देखेंगे, ये पहला क्वेश्चन है मेरा, सरोवर तटे एकः व्याघ्रः आसीत्, और ये सरोवर तट को रेखांकित किया हुआ है। तो हम लोग इसके जगह पे क्या लिखेंगे? इसका मीनिंग हुआ कि सरोवर तट पर एक बाघ था। तो इसका हम लोग यदि प्रश्न बनाएंगे तो कहां पर एक बाघ था, यही होगा ना, कहां पर? तो हम लोग लिखेंगे कुत्र एकः व्याघ्रः आसीत्। तो सरोवर तट, तटे के जगह पर कुत्र लिख देंगे हम लोग। ये मेरा प्रश्न बन गया। इसका ख है सरोवरम परितः वृक्षा आसन। सरोवरम, ठीक है, ये अंडरलाइन किया हुआ है। कहता है कि सरोवरम परितः वृक्षा आसन, तो हम लोग यहां पर एक बात याद रख लेंगे कि ये जो लिखा हुआ है ना सरोवरम परितः, तो जब दोनों ओर, चारों ओर है ना, सब ओर, तो वहां पर संस्कृत में द्वितीया विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहां पर है सरोवरम, तो यहां पर सरोवर में द्वितीया विभक्ति लग करके सरोवरम हो गया है। तो सरोवरम परितः वृक्षा आसन, माने सरोवर के चारों ओर वृक्ष थे, इसका मीनिंग यही है। अब प्रश्न है किसके चारों ओर, तो यहां जब भी लगेगा तो ये द्वितीया विभक्ति का प्रयोग होगा। तो हम लोग यहां पे कम लगाएंगे, कह नहीं लगाएंगे, कम परितः वृक्षा आसन। क्लियर है। इसके बाद है तस्य हस्ते सुवर्ण कंकणम आसीत। तस्य हस्ते सुवर्ण कंकणम आसीत, उसके हाथ में सोने का कंगन था। ठीक है, तस्य मतलब उसके हाथ में सोने का कंगन था। तो प्रश्न बनाएंगे किसके हाथ में, तो हम लोग लिखेंगे कस्य हस्ते सुवर्ण कंकणम आसीत। इसके बाद है पाप कारणात् मम भार्या सावका च मृता। कहता है कि पाप के कारण मेरी पत्नी और मेरे बच्चे मर गए। तो हम लोग यहां पर लिखेंगे पाप कारणात् के जगह पे पाप के कारण, तो किस कारण मेरे प, मेरी पत्नी और बच्चे मर गए, तो कस्मात् कारणात्, किस कारण से मेरी पत्नी और बच्चे मर गए, यही होगा ना हिंदी में। तो हम लोग भी यहां पे बनाए कस्मात् कारणात् मम भार्या सावका च मृता। अहम पृष्ठेन कुब्जः, मैं पीठ से कुबड़ा हूं। तो हम लोग यहां पर एक बात याद रख लेंगे ना, जब किसी अंग में विकार हो, मतलब किसी भी अंग का यदि खराब हो, आंख से अंधा, तो वहां पर तृतीया विभक्ति का प्रयोग होगा। तो यहां पर ये अंग है ना पीठ, तो यहां पे जब भी लगाएंगे हम लोग तो तृतीया विभक्ति का प्रयोग होगा। मैं पीठ से कुबड़ा हूं, यही था। तो अहम पृष्ठेन यहां पर है दिया हुआ अंडरलाइन के रेखांकित है, तो जो रेखांकित शब्द है यहाँ पे तृतीया विभक्ति का प्रयोग लगा हुआ है, तो हम लोग यहां भी तृतीया विभक्ति का प्रयोग करेंगे और लिखेंगे अहम केन कुब्जः, मैं किससे कुबड़ा हूं। ठीक है, तो ये हो गया हम लोग का क्वेश्चन नंबर फोर्थ। कहता है कोष्ठकेषु दत्त शब्देषु समुचितां विभक्तिं योजयित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। कहता है कोष्ठक में दिए गए शब्दों, में समुचित विभक्ति जोड़कर, समुचित विभक्ति लगाकर रिक्त स्थानों को भरें, पूरा करें। जैसे एग्जाम्पल में दिया हुआ है, पहला क विद्यालयम, पहले यहाँ खाली जगह था, उभयतः वृक्षा संति, यहाँ कोष्ठक में विद्यालय था तो ये लगाया विद्यालयम। तो हम लोगों ने जाना है पहले ही कि दोनों ओर चारों ओर इसके अर्थ में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। तो उभयतः परितः ये जहां भी रहेगा तो हम लोग द्वितीय विभक्ति लगा देंगे। तो यहाँ पे विद्यालय है तो विद्यालय का द्वितीय विभक्ति हो गया विद्यालयम। ये लिखा हुआ खाली जगह था, उभयतः गोपालिका, अब ब्रैकेट में था कृष्ण, तो कृष्ण का द्वितीय कृष्ण में द्वितीय विभक्ति लगा देंगे हम लोग, क्योंकि यहाँ पर उभयतः है। तो यहाँ भी उभयतः था तो द्वितीय विभक्ति लगाया था, तो यहाँ भी उभयतः है तो द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करेंगे हम लोग। तो कृष्ण का द्वितीय विभक्ति जब लगा देंगे हम लोग कृष्ण में तो वो हो जाएगा कृष्णम। तो कृष्णम उभयतः गोपालिका हो गया। ख कहता है ग्रामम परितः गोचारण भूमि, तो ये यहाँ पे ये लगाया है ग्रामम, तो परितः लगा हुआ है। तो अभी हम लोग जाने हैं कि उभयतः परितः में द्वितीय विभक्ति, तो यहाँ ब्रैकेट में ग्राम था, ग्राम से बन गया ग्रामम। इसी के आधार पे हम लोग देखेंगे यहाँ पे खाली जगह था, लिखा है परितः भक्ता, और ब्रैकेट में है मंदिर, तो यहाँ पे परितः है तो कौन सा विभक्ति लगेगा, द्वितीय विभक्ति लगेगा। तो मंदिर का मंदिर में द्वितीय विभक्ति लगा देंगे तो हो जाएगा मंदिरम। तो हम लोग लिखे मंदिरम परितः भक्ता। क्लियर है। फिर है अहम विद्यालयम प्रति गच्छामि, यहां विद्यालय था तो विद्यालय से लगाया है विद्यालयम, और ये प्रति लिखा हुआ है तो हम लोग इसको याद रखेंगे। जैसे अभी हम लोग याद रखे थे कि उभयतः परितः में द्वितीय विभक्ति प्रति जहां लगेगा तो वहां भी द्वितीय विभक्ति का ही प्रयोग होता है, इसीलिए यहां पर यह विद्यालय का विद्यालयम लगाया। तो हमारे पास है सह खाली जगह था प्रति गच्छति, तो यहां प्रति लग गया है, इसका मतलब यहां ब्रैकेट में जो भी लिखा होगा उसमें द्वितीय विभक्ति लगा देंगे। तो नगर में द्वितीय विभक्ति लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, नगरम। तो हम लोग लिखे सह नगरम प्रति गच्छति। इसके बाद है घ, सह यहां खाली जगह था साकम गच्छति, तो पितृ था तो पितृ यहां साकम मतलब साथ में, तो जब ऐसा होगा साथ में, जैसे वह पिता के साथ जाता है तो वह जाता है, है अब पिता के साथ में, तो साथ के अर्थ में लगेगा तृतीया विभक्ति लगेगा। तो वहां हम लोग लगाए पितृ का हो गया पित्रा, मतलब वो तृतीया विभक्ति लगने के बाद हो गया पित्रा। मंगला खाली जगह है साकम भ्रमति अग्रज, तो अग्रज का तृतीया विभक्ति लगा देंगे तो अग्रजेन, तो हम लोग यहां पे लिखे मंगला अग्रजेन साकम भ्रमति।
इसके बाद है नेक्स्ट सूर्याय नमः, तो नमः के अर्थ में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। ठीक है, हम इसके ऊपर एक अलग से बना देंगे वीडियो जिसमें कि आपको सारा चीज क्लियर होता जाएगा। तो यहां है सूर्याय नमः, तो सूर्य में सूर्य का चतुर्थी विभक्ति हो गया सूर्याय, तो गुरु का चतुर्थी विभक्ति होगा गुरुवे, तो गुरुवे नमः, तो यहां हम लोग गुरुवे भर दिए। क्वेश्चन नंबर पांच है अधोलिखित पदानाम, अधोलिखित पदानाम लिंगम विभक्तिम वचनं च लिखत। मतलब नीचे लिखे गए पदों के लिंग, विभक्ति और वचन लिखें। जैसे ये एक एग्जाम्पल दिया, यथा वृद्ध, तो वृद्ध जो है, वृद्ध ये क्या है, पुल्लिंग है, एक वचन, एक वचन है और प्रथमा विभक्ति है। लिंग इसका हो गया पुल्लिंग, इसका विभक्ति हो गया प्रथमा और वचन हो गया एक वचन। उसी तरह से कंकणम, तो कंकणम जो है वो क्या है, नपुंसक लिंग है, तो हम लोग लिख दिए नपुंसक लिंगम, प्रथमा विभक्ति है और वचन इसका एक वचन हो गया। प्राणीनाम ये है पुल्लिंग, तो पुल्लिंगम, प्राणी नाम है, इसका मतलब कि इसमें षष्ठी विभक्ति लगा हुआ है और ये षष्ठी विभक्ति तो है लेकिन ये बहुवचन, तो ये बहुवचनम होगा। पृष्ठेन, अभी हम लोग पढ़े थे इसके बारे में, पृष्ठेन में कौन सा विभक्ति होगा, तृतीया, तो ये नपुंसक लिंगम है, तृतीया विभक्ति है और एक वचन है। सरोवरे नपुंसक लिंगम सप्तमी और एक वचनम। ठीक है, व्याघ्रात तो पुल्लिंगम पंचमी विभक्ति और एक वचनम। तो हम लोगों ने यहाँ पर ये लिंग देख लिया इसका कि ये इसका लिंग कौन सा होगा, वृद्ध का पुल्लिंग, कंकणम का नपुंसक लिंग, प्राणीनाम का पुल्लिंग, पृष्ठेन का नपुंसक लिंग, सरोवर नपुंसक लिंग, व्याघ्र पुल्लिंग, और ये इसका विभक्ति हो गया और इधर हो गया इसका वचन। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है रेखांकितानि पदानि संशोध्य लिखत, रेखांकित पदों का संशोधित करके लिखे, मतलब शुद्ध करके लिखें। जैसे लिखा हुआ है सरोवरस्य परितः उन्नता वृक्षा आसन, तो कहता है कि सरोवर के चारों ओर उन्नत वृक्ष थे। ठीक है, तो हम लोग को सरोवरस्य को शुद्ध करना है। तो हम लोग पढ़े हैं अभी कि उभयतः परितः के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। तो सरोवरस्य गलती है तो यहाँ सरोवरम हम लोग लिखेंगे। उसी तरीका से अहम व्याघ्रम बिभे बिभेमी, तो जब वो डर और जब होता है ना, डर पैदा करने के लिए, तो वहां का प्रयोग होता है। तो अहम व्याघ्रात बिभेमी, ठीक है, तो यहां व्याघ्रम न होकर के व्याघ्रात हो जाएगा। अहम, तो अहम व्याघ्रात बिभेमी। फिर है अगला, अहम पृष्ठात कुब्जः, मैं पीठ से कुबड़ा हूं। तो हम लोग जाने हैं, हम लोग देखे हैं अभी कि जब कोई अंग में कोई विकार हो तो वहां पे तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ पे पृष्ठात न होकर के पृष्ठेन हो जाएगा, तृतीया विभक्ति पृष्ठेन होगा। कथम मारात्मके त्वम विश्वासः, कहता है कि तुम्हारे जैसे हिंसक पर विश्वास कैसे किया जाए। तो जब विश्वास का, जब विश्वास के योग में, जब यहाँ पे है ना विश्वास, तो विश्वास के योग में हम लोग देखेंगे कि वो सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो त्वम का सप्तमी विभक्ति हो जाएगा त्वयि। तो कथम मारात्मके त्वयि विश्वास, क्लियर है। उसके बाद है अहम त्वाम पंकस्य निष्कासयामि। तो यहां हम लोग देख रहे हैं क्या कि ये यहां पर अलगाव हो रहा है। कहां से अलगाव हो रहा है? कीचड़ से। मैं तुम्हें कीचड़ से निकाल दूंगा, निकालूंगा। तो कहां से अलगाव हो रहा है? कीचड़ से। किसका अलगाव हो रहा है? वो जो लोभी पंडित था उसका। तो जब अलगाव के जब होगा तो हम लोग वहां पे लगाएंगे अपादान कारक, मतलब पंचमी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। अहम त्वाम पंकात निष्कासयामि, ठीक है। तो यहां हम लोगों ने देखा कि परितः के योग में द्वितीय विभक्ति तो सरोवरस्य न होकर के सरोवरम होगा। यहां बिभेमी डर के लिए व्याघ्रात हो जाएगा। कुब्जह के लिए तृतीया विभक्ति तो पृष्ठेन लगेगा। यहाँ पे विश्वास के अर्थ में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है तो त्वम के जगह पे त्वयि होगा, और यहाँ पे ये पंकस्य के जगह पे पंकात होगा, अपादान कारक पंचमी विभक्ति का प्रयोग होगा माने अलगाव के लिए। तो ये हम लोग क्वेश्चन नंबर छह भी देख लिए। क्वेश्चन नंबर सात है, कोष्ठकात समुचितम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। कोष्ठक में दिए गए समुचित पद से को चुनकर रिक्त स्थानों को भरें। यहाँ खाली जगह है नमः, और ये ब्रैकेट में लिखा हुआ हरिम और हरिय, हरिये। तो नमः के अर्थ में हम लोग को पता है कि चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ हरिम मतलब कि द्वितीय विभक्ति है, तो हम लोग तो ये लिखेंगे नहीं, तो हम लोग इसलिए लिखेंगे हरये नमः। रमेशः लेखन्या लिखती, यहाँ पर है रमेश लेखन्या से लिखता है, मतलब तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये लगेगा यहाँ पर तृतीया विभक्ति का प्रयोग होगा, तो रमेशः लेखन्या लिखती। फिर है परितः कृषि क्षेत्राणि सन्ति, तो परितः के अर्थ में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है, इसलिए हम लोग ग्रामम लिखेंगे। तो हम लोग यहाँ पे ग्रामस्य न लिख करके ग्रामम भरेंगे। इसके बाद है नमः, तो हम लोग यहाँ पर भी देखे थे नमः के अर्थ में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है, तो यहाँ पे अंबाया न होकर के अंबाए होगा, ये चतुर्थी विभक्ति है।
इसके बाद है उपरी, उपरी अभिनेता अभिनयम करोति। तो ऊपरी के अर्थ में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो हम लोग यहाँ पे षष्ठी विभक्ति देखेंगे मंचस्य और मंचम। तो मंचस्य में षष्ठी विभक्ति है, मंचम में द्वितीय विभक्ति है, द्वितीय विभक्ति है। तो हम लोग मंचम न लिख करके मंचस्य भरेंगे यहाँ पे। इसके बाद है उभयतः पुत्रौ अस्तः। तो हम लोग जानते हैं उभयतः परितः इसके योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ हम लोग देखेंगे पितरम और पितु, किसमें द्वितीय विभक्ति है? तो पितरम में। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे पितरम उभयतः पुत्रौ अस्तः। तो हम लोग यहाँ पर ये देख लिए और इस तरह से हम लोग इस पाठ का सभी क्वेश्चन का हल कर लिए, सभी प्रश्नों का हल कर लिए। तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।